प्राइन मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी बिहार के मान्य उपख्य मंत्री स्री समराट चौधरी जी और स्री विजे कुमार सिनहा जी लोजपा राम विलास के रास्तिय अध्यक स्री चिराग पास्वान जी रास्तिय लोक मोर्चा के रास्तिय अध्यक स्री उपएंद्र कुसवाह जी बिहार सरकार के मान्य मंत्री गन श्री विजे कुमार चौधरी जी स्री मंगल पांडे जी सुमीत कुमार सिंग जी NDA के उमिदवार स्री आरुन भारती जी एंडिये के सभी दलों के दिला ध्यक्ष, सभी मान्ये सांसत गन, सभी विधायक गन, एंडिये के सभी नेता गन, प्रिंटों में एलेक्ट्रोनिक मीडिया के पत्रकार मित्रों, छायकार बंधूं और इस कारिक्रम में उपस्तित, भारी संख्या में उपस्तित बहनों एवं भाईयों। आज मैं आदर्निये प्रधान मंत्री जी का, आदर्निये नरेंद्र मोदी जी का अभिनंदन करता हूँ, उन्होंने चुनाव के सिलसिले में और यहां पधारे हैं सबसे पहले, और सब लोग इस बात की चर्चा कर रहे थे, तो यहां सबसे पहले आप पधारे हैं, आपका बहुत बहुत अभिनंजन है, आपका बहुत बहुत स्वागत है, और आपने जो कुछ भी काम किया, तो इतना ज़्यादा काम किया है, एक चीज़ तो हम हर दिन कहेंगे, जन्नाय करपुरी ठाकुर जी को, जो आपने भारत दे दिया, जो हम लोग मांग करते रहे, आपने इसको दे दिया, इसके लिए मैं आपका अभिनंदन करता हूं, और ये कोई भूलेगा नहीं, कि जो उन्होंने काम किया, और उनको आपने भारत दिया, अब जानते हैं, हम लोग तो शुरू से बिहार में जो काम 2005 से शुरू तेजी से काम किया, अब आप समझ दीजिए, कि जब पहले था, पांच में जब हम लोग लास्क में आये, मतलब छो सो सोचिए, उसके पहले साम में कोई घर से बाहर निकल पाता था, आज अपने को बड़ा-बड़ा भारी-भारी बात करेगा, पंदरा साल तक उन्हों को मौका मिला, अब यहार में क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, और उसका जब हम लोगों को मौका मिला, तो हम लोगों ने क्या-क्या काम कर दिया, आप सोच लिए, कोई भार से बाहर नहीं निकलता था, आप कितना देर तक लोग, लड़का हो, लड़की हो, सब निकलते हैं, अ आद रखियेगा, जो काम आज तक नहीं किया, आप वो तो जूट पूट के बीच में हम एक बार साथ कर लिये थे, आप जूट पूट के अपना बात करता है, जो काम हमीलों का है, हमीलों का किया हुआ, तो उसके बाद को हम देखे, गडबड करता है ता फिर छोड़ दिये आप सब दिन के लिए फिर हम लोग साथ हो गएं, आप कभी इधर उधर नहीं होने वाले, तो जो काम किया है, पास से लेकर के आगे तक, और केंदर सरकार में दस साल से हैं, आदर निये, प्रहान मंत्री जी, आप कितना ज्यादा कर रहे हैं, आप यहार के लिए भी कितना क काम करवा दिये, आप सोच लिजिए, सड़क का काम, पूल का काम, कितना सब काम किया जा रहा है, केंदर सरकार की तरफ से, तो इस सोच लिजिए, कि हम लोग राज्य सरकार में काम करते हैं, आप केंदर सरकार काम करता है, और हर जगा के लिए काम करते हैं, आप सामने ही न सामने देखिए कि कब बढ़ा एक एक चीद देख लिजिए कि सब काम हम लोग किये हुए हैं अब सब तरह का अब कितना ज्यादा होता था अब याज तक जो करते रहते हैं आप पहले जब था पांस तक तहिंदु मुस्लिम का भी जगड़ा होता था अजब हम लोग आ गए त अब तक जगड़ा नहीं और गल्ती करके फिर उसी को दे दीजिएगा फिर जगड़ा सुरू करा देगा इसे याद करिए हम लोग तो समाद में सब तब के के उत्थान के लिए काम किये तो भूलिएगा मत सब तरह से काम किया पहले ना बच्चा पढ़ता था ना बच्ची तो छोड़ दीजिए आप कितना पढ़ाई सुरू हो गया हर तरह से काम किया गया आप पहले स्वास्त की कोई व्यवस्ता थी जी कितना होता था इतना कम और हम लोगों ने जब सुरू किया तो कितने बड़े पैमाने से सरकार की तरफ से सब काम कर दिया गया तो इस सारा का सारा काम सब तरह से हम लोगों ने पूरा का पूरा किया तो इसलिए तो हर तरह से तो हम लोग सुरू से ही पांच में आए तो पहला साल दस तक उसके आगे लगातार हम लोग कर रहे है ये काम आप फिर जड़ा देख लीजिए 2015 में जो हम लोगों ने साथ निस्टे किया अब उसके अंतरगत कितना कितना बढ़ात हुआ हर घर नल का जल हर घर पक्टी गली नाली सोचाल है और ये भी कर दिया कि जो टोला है उटोलों से ग्रामीं छित्रों में जोडने का भी काम किया और 2020 में साथ निस्टे दो में भी सारा काम किया जा रहा है हम लोगों ने पहले भी सरकारी नौकरी आठ लाग के करीब करवाया अब इस बार जो हम लोग कर रहे है कि दस लाग की नौकरी होगी अब सोच लेजिए चार हो गया है एक और तुरत होने वाला है तीन का प्रोसेस कर रहा है तो इस तरह से हम लोग नौकरी और लोगों को रोजगार भी दे रहे है दस लाग रोजगार की बात थी आज भी बड़ी संख्यां में लोगों को रोजगार मिल गया तो हम लोग तो एक एक काम कर रहे है और हम लोग तो सुरू से ही नियाय के साथ विकास के सिध्धान पर काम कर रहे हैं आप कितना ज़्यादा उत्थान हो गया अब भारी संक्या में लड़कियां भी हैं महिलाएं भी हैं आप कितना हम लोग काम कर दिये जब पहली बार मौका मिला जब चुनाव हुआ तो सबसे पहले बिहार में हम लोगों ने महिलाओं को पचास प्रत्षत पंचायतों में और साथ में नगर निकावे में भी कर दिया तक इतनी बड़ी संख्या में और लड़कियों के पढ़ने का भी कितना इंजाम कर दिया हर तरह से सब काम कर दिया तो एक एक तरह से और जो हम लोग स्वाइंग साहता समू हम जब केंदर में थे आउस समय बाहर जाके देखते थे कि स्वाइंग साहता समू में और महिलाओं हाभिहार में बहुत कम थी तो जब हम लोग जैसे ही आए, छो में ही हमने, ले करके शुरू करा दिया, और अब उसका नाम दे दिया जीविका, और उस समय की जो सरकार थी, उन लोग भी आया कहें बढ़ा अच्छा आप काम किये, और नाम दे दिया देश भर में आज जीविका, बतलब बिहार में जीव का अदेश में आजीविका यहीं से काम शुरू करा है और आपको मालूम है तस लाख एक्यावन हजार स्वेंग साहता समू हो गया है और एक करोड एक्तिस लाख से ज्यादा महिलाएं जीविका दीदियों के साथ जुड़ गई है तो अभी तो हमारे आदर निये प्रधान मंत किएगा और हम लोग सब दिन हैं और चाली सो सीट यह सीट भी आप पुरे बिहार के लोगों को कहेंगे सब सीट जितवाईए आइस बार आदर निये प्रधान मंत्री जी फिर से प्रधान मंत्री होंगे लेकिन अब हम लोगों का अग्रह यहीं उमीद है कि इस बार 400 से भी जादा जीतेगे तो उतना जादा हो करके और खूब काम होगा तो यहीं हम कहना चाहते हैं तो इसलिए अब सब कुछ बात हो गया तो एक एक तरह से काम हर तरह से आप कितना जादा चारों तरफ केंदर की तरह से सड़क और पूल का निर्मान कई मेडिकल कॉलेज का निर्म करते और इसके बाद जो भी काम आप करते रहेंगे करते रहेंगा हम लोग भी बिल करके यहां के सेवा करते रहेंगे और आप जरूर 400 से भी ज्यादा बोर्ट से जित करके आप इस बार और बड़े पैमाने पर सब कुछ होईएगा यही हम कहना चाहते हैं नहीं कि सुमिद्वार को जिताईएगा न जी हाथ उठाके बतावा है हाथ उठाके बोला कि जिताएंगे चलिए आई पीछ बाला का यहां पर दोगा तुला हाथ उठा बहुत बहुत धन्यवाद आपको